हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो सबसे पहले थैंक यू वेरी मच आप सबके सुबह से बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे क्लास ईमेल्स, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे आप लोगों ने क्लास काफ़ी सारे मैसेज किए, वेल विशेस आए आप लोगों के लिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल से। एंड मैं विश करता हूँ क्लास, प्रे करता हूँ कि आपका ये सेशन बहुत अच्छा जाए, लाइफ में बहुत अच्छे इंसान बनो क्लास, कामयाब बनो, अपने पेरेंट्स को और अपने साथ जितने भी लोग हैं उनको क्लास खुश रखो और किसी का भी क्लास कोई गलत काम आपके थ्रू ना हो, ठीक है। एंड अच्छा कॉलेज आपको मिले और लाइफ में क्लास बहुत सारा ग्रो करो। ईश्वर से क्लास प्रार्थना करूंगा कि आप सब बहुत अच्छे से खुश रहो। और एक बात मैं क्लास आज बताने वाला हूं आप लोगों को कि आज वो डेट आ गई जब ऑफिशियली cbse ने अपना सैंपल पेपर रिलीज कर दिया है। तो मैं थोड़े बहुत चेंजेस बताऊंगा, जो भी चेंजेस इसके अंदर है, और आपको लग जाना है काम पे, पढ़ाई स्टार्ट कर देनी है। एटलीस्ट अब तो शुरू कर दो क्लास पढ़ना, क्योंकि cbse ने सैंपल पेपर रिलीज कर दिया 2025 एग्जामिनेशन के लिए। 15 फरवरी से तुम्हारे एग्जामिनेशन चालू हो जाएंगे। तो अगर मैं डेट, अगर मैं क्लास टाइम की बात करूं, 15 अक्टूबर, 15 नवंबर, 15 दिसंबर, 15 जनवरी, पंद्रह, 15 फरवरी, यानी कि आपके पास टोटल 5 मंथ्स हैं। और आपको पता है बच्चों ने CUET की प्रिपरेशन करना भी शुरू कर दिया है अपने ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म करने के बाद। तो ये सैंपल पेपर आपको गाइड करेगा यार किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपका प्रिपरेशन का लेवल क्या है। मैं कमेंट सेक्शन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दे दूंगा इस सैंपल पेपर का, या C B S E academic dot N I C dot in पे जाके सीधा सैंपल पेपर वाले टैब पे क्लिक करके ये डाउनलोड कर सकते हो। अकाउंट्स का क्वेश्चन पेपर, ये रहा क्लास आंसर शीट, उसी तरीके से क्लास बिजनेस स्टडीज का एंड इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन पेपर और आंसर शीट। मैं आपको बताता हूँ क्या क्या चेंजेस है। तो अगर आपने ट्वेल्थ का सिलेबस खत्म कर लिया है तो ट्राई करना बनाने का, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं क्लास कुछ ही दिन में इनकी वीडियो सॉल्यूशन भी लेके आऊंगा, पूरा का पूरा सॉल्व भी कराऊंगा आप लोगों को, ठीक है। एंड एक बात और कहना चाहता हूं, अगर आप मेरे साथ CUET की प्रिपरेशन करना चाहते हो, हमारे 125 बच्चे टोटल एसआरसीसी के अंदर है। इस साल 1000 बच्चों ने डीयू में एडमिशन लिया है, जिसमें से 50 स्टूडेंट्स अकेले एसआरसीसी के अंदर गए हैं, बाकी क्लास बहुत सारे स्टूडेंट्स और अदर टॉप कॉलेजेस के अंदर भी गए हैं, स्पेशली इन डीयू, राइट। तो अगर आप जर्नी ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक जरूर कर लेना। अब मैं थोड़े से चेंजेस की बात करता हूँ। आ, जो थोड़े बहुत चेंजेस मुझे लगे इकोनॉमिक्स और बीएसटी में, अगर मैं देखूं आप लोगों का, तो ओवरऑल चीजें सेम है। थोड़ा सा असर्शन रीजन क्वेश्चन पूछा गया है, 40% क्वेश्चन डायरेक्ट और 60% क्वेश्चन इनडायरेक्ट क्वेश्चन पूछे गए हैं। एक एक नंबर वाले क्वेश्चन में पिछले साल भी कोई चॉइस नहीं था, अभी भी कोई चॉइस नहीं है। जो बड़ा चेंज है वो है क्लास अकाउंट्स के अंदर। देखो जब सैंपल पेपर आ जाता है ना, तो हम लोग अपनी जो प्रिपरेशन की लेवल है वो थोड़ा चेंज करते हैं अकॉर्डिंग टू सैंपल पेपर। अगर इसका लेवल यहाँ तक है ना धरती से, तो क्लास हम प्रिपरेशन यहाँ तक की करके चलते हैं। लेकिन इस सैंपल पेपर में कुछ चेंजेस है, जैसे एडमिशन का क्वेश्चन जो है वो छह नंबर का फुल फ्लेज क्वेश्चन हमेशा रिटायरमेंट के साथ आता था और इस बार सैंपल पेपर के अंदर नहीं है। मैं ये नहीं कह रहा कि एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट नहीं आएगा, बट हाँ क्लास हमें उस हिसाब से प्रिपरेशन करना पड़ेगा, उस हिसाब से क्लास ये देखना पड़ेगा कि हम रिटायरमेंट को थोड़ा ज़्यादा पक्का अच्छे से कर ले, क्योंकि एडमिशन में छह नंबर का क्वेश्चन क्या पता ऑप्शन में आ जाए और क्या पता ना ही आए। मुझे एक या दो नंबर का ही क्वेश्चन मिला, जैसे ही मैंने बहुत ज़्यादा एनालाइज नहीं किया पेपर को, पर जैसे ही मैंने देखा क्लास सोचा आपको इन्फॉर्म कर दूं कि सैंपल पेपर आ गए हैं, एटलीस्ट जो चैप्टर आपको आते हैं उन उन चैप्टर क्वेश्चन सैंपल पेपर से बना के देखो। शेयर्स में बहुत बड़ा चेंज है, शेयर्स के ऑप्शन में हमेशा छह नंबर का शेयर का ही क्वेश्चन आता था, लेकिन पहली बार इन्होंने छह नंबर का क्वेश्चन डिबेंचर्स का दे दिया और एक्सट्रैक्ट ऑफ बैलेंस शीट से छह नंबर का क्वेश्चन दे दिया जो पहले चार नंबर का आता था। तो presentation is much more important now. अब ये क्वेश्चन जो इन्होंने पूछा है ना, बिल्कुल घुमा के पूछा है, पूरा बैलेंस शीट बना दिया, बस आपको बताना है। डिसोल्यूशन से सबसे ज्यादा नंबर का पूछ लिया गया, लगभग दस नंबर का क्वेश्चन या मे बी ग्यारह नंबर का क्वेश्चन डिसोल्यूशन से पूछा गया है। एंट्रीज के लिए छह नंबर का क्वेश्चन आता था, चार से छह नंबर का, अब एंट्री दे दिया, सॉरी रियलाइजेशन अकाउंट दे दिया है छह नंबर में। तो मैं आपको अब जो प्रिपरेशन कराऊंगा आगे आने वाले चैप्टर्स की, वो स्ट्रिक्टली इसी के बेस पे कराऊंगा, पूरा का पूरा रिवीजन कराऊंगा, कंप्लीट प्रिपरेशन क्लास ट्वेल्थ की। डोंट वरी, आप चिंता नहीं करो, इसी चैनल पे सब कुछ अच्छे से करा दूंगा। कंपैरेटिव और कॉमन साइज वाले चैप्टर से फिल इन द ब्लैंक्स भी पूछा गया है। एक नंबर में सात क्वेश्चन में चॉइस मिलेगा, बीस में से बीस क्वेश्चन वन वन मार्क के होते हैं, तीन तीन के फिर होते हैं और चार के और छह के। छह नंबर में दो ऑप्शन और चार नंबर में एक ऑप्शन, तीन नंबर में दो ऑप्शन। तो ये तो ऑलमोस्ट सेम है, बट जो क्वेश्चन का लेवल है ना इस बार वो क्लास थोड़ा सा बदला है, चेंजेस क्लास हैं, तो आप पेपर को जरूर देखना। मेजर चेंजेस जो थे मैंने बता दिए। अब मैं तुम्हें एक एक करके तीनों के तीनों सैम्पल पेपर को सॉल्व कराऊंगा अच्छे से पूरा का पूरा आगे चल के। तो बस यही कहना था कि क्लास चेंजेस अकाउंट्स में काफी सारे हैं, इको बीएसटी ऑलमोस्ट सेम है, बाकी मैं तुम्हें चैप्टर वाइज ब्लूप्रिंट भी जल्दी दे दूंगा, किस किस चैप्टर से कितने कितने नंबर क्वेश्चन आएगा। और हमारा जो रिवीजन चलेगा आगे, वन शॉट रिवीजन और फाइनल रिवीजन एग्जामिनेशन से पहले, उसमें हम स्ट्रिक्टली इसको फॉलो करेंगे। हर साल हमारे बच्चे क्लास BOARDS में अकाउंट इको बीएसटी में सौ में से सौ कई सारे बच्चे लेके आते हैं, और कुछ बच्चे तीनों में सौ, कुछ बच्चे दो में सौ लेके आते हैं, क्योंकि मैं सीबीएसई को प्रॉपर तरीके से फॉलो करता हूं। तो आप ढंग से इनकी क्लास प्रैक्टिस कर लो, इनकी प्रिपरेशन कर लो, ठीक है। ऑल द बेस्ट, अच्छे से मेहनत करो। आपको जो भी आ, दिक्कत परेशानी है वो कमेंट बताओ, क्लास में हेल्प करूंगा आपकी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.